जगत प्लांटी के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के पौधों को शामिल किया गया है, जो जल में भी उगते हैं, थल में भी उगते हैं और रेगिस्तान में। इन, इस समूह के जितने भी पौधे हैं, इसमें अधिकांश लक्षणों में समानता भी पाई जाती है और विभिन्नताएँ भी पाई जाती हैं। इन विनी विभिन्नताओं के आधार पर पौधों को और भी छोटे-छोटे समूहों में बांटा गया है। तो चलिए कुछ विभिन्नता लिए हुए इन पौधों के बारे में हम जानकारी लें। इसमें से एक पौधा है फर्न, जैसे कि आपको चित्र में दिखाई दे रहा है। फर्न, फर्न का एक उदाहरण है माइस, माइसीलिया, मार्सिलिया। मार्सिलिया, ये मार्सिलिया जो है वो फर्न के अंतर्गत रखा गया है। इस प्रकार के जो पौधे होते हैं, आप देखिए, इस प्रकार के जो पौधे होते हैं, इनका जो शरीर होता है वो जड़, तना और पत्ती तीनों में विभाजित होता है, जैसे कि सामान्य पौधों में इसका विभाजन होता है। इसमें संवहन ऊतक भी पाया जाता है। संवहन ऊतक क्या है, इसका क्या काम है, इसके बारे में आप आगे की कक्षाओं में विस्तार से पढ़ेंगे। ये संवहन ऊतक जो होता है वो इस फर्न यानी मार्सिलिया में पाया जाता है। फर्न के अंतर्गत जितने भी प्रकार के पौधे पाए जाएँगे, उन ये पौधे जो होते हैं वो अपुष्पी पौधे होते हैं। अपुष्पी का क्या मतलब है? अपुष्पी का मतलब है ऐसे पौधे जिनमें पुष्प नहीं पाया जाता है। देखिए आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, फर्न के अंतर्गत जितने भी पौधे पाए जाएँगे, उदाहरण के लिए मार्सिलिया, ये अपुष्पी पौधा है, जड़, तना और पत्ती में विभाजित है और इसमें संवहन ऊतक पाया जाता है। चलिए एक दूसरी विभिन्नता लिए हुए दूसरे ऐसे पौधे जिनमें और भी विभिन्नताएं पाई जाती हैं उसको भी देखते हैं। शैवाल, जिसे हम स्पाइरोगैरा कहते हैं, इसे आप भली-भांति परिचित हैं। इसको आप अपने आसपास हमेशा देखते हैं बरसात के दिनों में। बारिश के दिनों में नदी और तालाब के किनारे अक्सर पानी के ऊपर हरे रंग की एक पतली परत जम जाती है। यह पतली परत क्या कहलाती है? काई, जिसे हम काई कहते हैं। यह काई ही शैवाल है, जिसे स्पाइरोगैरा भी कहा जाता है। ये जो शैवाल है, जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, ये जो शैवाल है इसका जो शरीर है वो जड़, तना और पत्ती में विभाजित नहीं होता है। जबकि सामान्यतः हम ये जानते हैं कि पौधा मतलब जड़, तना और पत्ती में उसका शरीर क्या होगा, विभाजित होगा। पर शैवाल ऐसे पौधे हैं जिनका शरीर जड़, तना और पत्ती में विभाजित नहीं होता है। एक और विभिन्नता लिए हुए समूह को देखते हैं, वो समूह है मॉस यानी फ्यूनेरिया। आप चित्र में देख पा रहे हैं, देखिए इसका जो शरीर है वो पत्ती और जड़, जड़ के समान संरचना जिसे हम राइजॉइड्स कह रहे हैं, में विभाजित होता है। यानी इसके अंतर्गत जितने भी प्रकार के पौधे आ रहे हैं उन पौधों का जो शरीर है वो दो भागों में विभाजित है, पत्ती और जड़। लेकिन यहाँ जो जड़ के समान जो संरचना दिखाई दे रही है उसे हम राइजॉइड्स कह रहे हैं, जो इसकी विशेषता है। ये राइजॉइड्स क्या काम करते हैं? ठीक वैसे ही जैसे जड़ काम करते हैं। जड़ का काम क्या है? खनिज लवणों को अवशोषित करना। तो ये राइजॉइड्स भी क्या काम कर रहे हैं? खनिज लवण को अवशोषित कर रहे हैं।
इस समूह को ब्रायोफाइटा में रखा गया है। इसका एक छोटा समूह बनाया गया है जिसे हम ब्रायोफाइटा कहते हैं। इसके अंतर्गत रिक्शिया और मार्केंशिया, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, रिक्शिया और मार्केंशिया दिखाई दे रहे हैं। ये फ्यूनेरिया यानी मॉस के अंतर्गत रखे गए हैं। जो पौधे हैं, इन पौधों में पुष्प भी पाए जाते हैं और कुछ ऐसे भी पौधे हैं हमारे पास जिनमें पुष्प नहीं पाए जाते हैं। वहीं कुछ ऐसे भी पौधे हैं जिनके बीजों में ऊपर की तरफ आवरण यानी कवर पाया जाता है। वहीं कुछ ऐसे भी पौधे हैं जिनके बीज में कवर नहीं पाया जाता है, यानी वो नग्न बीजी होते हैं। तो इतनी सारी विभिन्नता लिए हुए आसपास हमारे बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। तो चलिए बीजों के में आवरण पाए जाने और नहीं पाए जाने के आधार पर भी हम पौधों का एक विभाजन देखते हैं। वह विभाजन देखिए आपके सामने दिखाई दे रहा है। पौधे जिनमें पुष्प होते हैं उनको पुनः दो भागों में बांटा गया है। दो भाग, ऐसे पुष्पी पौधे जिनके बीज के ऊपर आवरण नहीं पाया जाता है उसे हम जिम्नोस्पर्म कहते हैं। जिम्नोस्पर्म को हिंदी में अनावृत बीजी पौधे कहा जाता है। ऐसे पुष्पी पौधे जिनके बीजों के ऊपर आवरण उपस्थित होता है उसे हम एंजियोस्पर्मिक पौधे कहते हैं। इसे हिंदी में आवृत बीजी पौधे कहा जाता है। इन दोनों पौधों में हम थोड़ा सा अंतर देखते हैं कि अनावृत बीजी पौधे और आवृत बीजी पौधे यानी जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में क्या अंतर है, क्योंकि परीक्षा में आप लोगों से ये प्रश्न पूछा जाता है, जिम्नोस्पर्मिक प्लांट की एक विशेषता लिखिए और उदाहरण दीजिए, या एंजियोस्पर्मिक प्लांट के दो उदाहरण दीजिए। तो चलिए इनके विभिन्नता और उदाहरणों को देखते हैं। जिम्नोस्पर्म अनावृत बीजी पौधे, ये ऐसे पौधे होते हैं जिनमें पुष्प नहीं पाया जाता, यानी अपुष्पी पौधे होते हैं। जबकि एंजियोस्पर्म यानी आवृत बीजी पौधे जो होते हैं इसमें पुष्प पाया जाता है, यानी ये पुष्पीय पौधे होते हैं। जिम्नोस्पर्म अनावृत बीजी पौधे जो होते हैं इसके जो बीज होते हैं इसमें आवरण नहीं पाया जाता है, इसलिए नग्न बीजी पौधे होते हैं। जबकि एंजियोस्पर्मिक जो पौधे होते हैं इसके बीज के ऊपर एक आवरण पाया जाता है, इसीलिए तो ही इसे आवृत बीजी पौधे कहा जाता है। जिम्नोस्पर्म अनावृत बीजी पौधों के जो बीज है वो फल के अंदर नहीं बनते हैं, लेकिन एंजियोस्पर्मिक जो पौधे होते हैं इनके जो बीज होते हैं वो फल के अंदर ही बनते हैं। जिम्नोस्पर्मिक जो पौधे हैं इसमें अंडाशय भी नहीं पाया जाता है और एंजियोस्पर्मिक पौधे में अंडाशय पाया जाता है। जिम्नोस्पर्मिक जो पौधे होते हैं वो बहुवर्षीय होते हैं, सदाबहार होते हैं और काष्ठीय होते हैं। अब बहुवर्षी क्या है? बहुवर्षी मतलब जो सालों साल जीवित रहते हैं। ऐसे पौधे जो कई सालों तक जीवित रहते हैं उसे हम बहुवर्षी पौधे कहते हैं।
सदाबहार जो हमेशा कैसे होते हैं? हरे भरे होते हैं। काष्ठी, काष्ठी का मतलब जिसका जो तना, वुड, काष्ठ जो होता है वो कैसा होता है? बहुत ज़्यादा होता है। और इस तरह के पौधों के जो काष्ठ होते हैं, तने होते हैं, इनसे विभिन्न प्रकार के दैनिक जीवन में उपयोग में लाए जाने वाले फर्नीचरों का निर्माण किया जाता है। इसके उदाहरण हैं चीड़, देवदार और साइकस। इन सभी पौधों को आप इस चित्र में भली-भांति देख पा रहे हैं। एंजियोस्पर्मिक जो पौधे हैं वो एक वर्षीय होते हैं या बहुवर्षीय भी होते हैं। एक वर्षीय मतलब ऐसे पौधे जिनका जीवन, पूरा जीवन एक साल का होता है, जिसको हम सीजनल प्लांट भी कह सकते हैं। जैसे कि आप मटर को देखते हैं, चना को देखते हैं, गेहूं को देखते हैं, ये पौधे सालों साल नहीं जीवित होते, ये एक थोड़े एक सीजन के अंदर ही उगाए जाते हैं, उगते हैं, बड़े होते हैं, फल और फूल, फूल और फल देते हैं और उसके बाद इनका जीवन काल खत्म हो जाता है। यानी इनका जीवन बहुत छोटा होता है, एक साल का भी नहीं हो पाता। इस, इसलिए चूंकि छोटा होता है इसलिए हम एक वर्षीय पौधा कहते हैं। तो जो एंजियोस्पर्मिक पौधे हैं, इस एंजियोस्पर्मिक पौधों में एक वर्षीय पौधा या बहुवर्षीय पौधे दोनों ही प्रकार के पौधे पाए जाते हैं। जैसे कि आम, नीम, पीपल, अमरूद, मक्का, गेहूं, चना, ये सभी एंजियोस्पर्मिक पौधों के उदाहरण हैं। अब इस एंजियोस्पर्मिक पौधों को उनमें पाए जाने वाले बीज के आधार पर पुनः दो भागों में बांटा गया है, द्विबीजपत्री पौधे और एक बीजपत्री पौधे। चलिए एक बीजपत्री पौधे और द्विबीजपत्री पौधे को विस्तार से समझते हैं। परीक्षा में अक्सर एक बीजपत्री पौधे किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। द्विबीजपत्री पौधा किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। और कई बार प्रश्न आते हैं एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री पौधों में तीन अंतर लिखिए, चार अंतर लिखिए। तो चलिए एक बीजपत्री पौधे और द्विबीजपत्री पौधे में क्या अंतर है, ये क्या होते हैं, इसे समझते हैं। आप स, आप सभी के किचन में मूंगफली, चना, मूंग, गेहूं, मक्का ये सब है। आप स्वयं भी एक प्रयोग करके देखिए कि ये पौधे क्या एक बीजपत्री हैं या फिर द्विबीजपत्री हैं। इन सभी अनाज के दानों को पानी में भिगो दीजिए। कुछ घंटे तक भिगोने के पश्चात इस बीज को आप हाथ में लेकर हल्का सा दबाइए। जब आप इसे हाथ में दबाते हैं तो आप देखते हैं कि कुछ बीज जैसे कि मूंगफली, चना, ये टूटकर दो बराबर भागों में बट जाते हैं, जबकि कुछ बीज जैसे कि गेहूं, मक्का, ये दबाने पर दो बराबर भागों में नहीं बटते।
ये प्रयोग क्या बताता है? ये एक छोटा सा प्रयोग है यह जानने के लिए कि हमारे आसपास जितने भी प्रकार के अनाज पाए जा रहे हैं, उनको बीजों की सहायता से हम कैसे जानें कि वो द्विबीजपत्री हैं या एक बीजपत्री। तो ऐसे बीज जो दबाए जाने पर दो बराबर भागों में बट जाते हैं उसे हम द्विबीजपत्री पौधे कहते हैं, और जो भागों में नहीं बटते हैं उसे हम एक बीजपत्री पौधे कहते हैं। जब आप मूंगफली को हाथ में लेकर दबाते हैं तो वो मूंगफली दो बराबर भागों में बट जाती है, उसका एक भाग एक पत्र कहलाता है। जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे हैं, ये जो मूंगफली है वो जब दो बराबर भागों में बट जा रही है तो उसका जो एक एक भाग है वो एक एक पत्र कहला रहा है, इसलिए इसे हम द्विबीजपत्री पौधे कह रहे हैं, क्योंकि एक बीज दो बराबर भागों में यानी पत्रों में बट जा रहा है। जबकि एक बीजपत्री पौधों में जो बीज होते हैं वो दो बराबर भागों में नहीं बटते हैं, दो पत्रों में डिवाइड नहीं होते हैं। द्विबीजपत्री पौधों के जो उदाहरण हैं वो चना, मटर, मूंग, मूंगफली। वहीं एक बीजपत्री पौधों के उदाहरण हैं गेहूं, मक्का और चावल। ये तो रहा उदाहरण बीज के माध्यम से जानने का। पर क्या अगर हमारे पास बीज नहीं है तो क्या हम पौधों को केवल देखकर, सिर्फ पौधे को देखकर क्या हम ये बता पाएंगे कि ये पौधा एक बीजपत्री है या द्विबीजपत्री? हाँ, बिल्कुल बता पाएंगे। पौधे की पत्तियां और पौधे की जड़ों को देखकर। द्विबीजपत्री पौधे, जैसे कि आप यहाँ चित्र में देख रहे हैं, जितने भी प्रकार के द्विबीजपत्री पौधे होते हैं उन द्विबीजपत्री पौधों में जो जड़ें होती हैं वो मुसला जड़ होती है, जिसे अंग्रेजी में टैप रूट कहते हैं। ये जो मुसला जड़ होती है, ये मुसला जड़ जमीन में गहराई तक जाती है और एक मुख्य जड़ होती है। मुसला जड़ मुख्य विशेषता है द्विबीजपत्री पौधों की, यानी जिन भी पौधों में मुसला जड़ें पाई जाती हैं, ये मुसला जड़ इस बात को बताती हैं कि वो पौधा क्या है, द्विबीजपत्री पौधा है। एक बीजपत्री पौधे, एक बीजपत्री पौधों की जो जड़ें होती हैं वो रेशेदार या अपस्थानिक जड़ें होती हैं, जो कि आप चित्र में देख रहे हैं। रेशेदार या अपस्थानिक जड़ें जो होती हैं इसमें कोई एक मुख्य जड़ नहीं होती, सभी जड़ें मुख्य दिखाई दे रही हैं और ये जड़ें जमीन में गहराई तक नहीं जाती, जैसे कि आप धान में देखते हैं, गेहूं में देखते हैं, मक्का में देखते हैं। तो ये जो अपस्थानिक जड़ें या रेशेदार जड़ें, जिसे कि हम फाइब्रस रूट कहते हैं अंग्रेजी में, यह जड़ जो है वो एक बीजपत्री पौधे की विशेषता है। ठीक इसी प्रकार पत्तियों को देख करके भी हम यह बता सकते हैं कि कोई भी पौधा जो है वो एक बीजपत्री है या द्विबीजपत्री। द्विबीजपत्री जो पौधे होते हैं उनकी पत्तियों में जालिकावत शिरा विन्यास पाया जाता है, जबकि एक बीजपत्री पौधे की पत्तियों में समानांतर शिरा विन्यास पाया जाता है।
देखिए, आपको चित्र में स्पष्ट दिखाई दे रहा है, द्विबीजपत्री पौधे की जो पत्तियाँ हैं इसमें सम, में जालिकावत शिरा विन्यास दिख रहा है और एक बीजपत्री पौधे में समानांतर शिरा विन्यास दिखाई दे रहा है। यानी हम केवल पौधे को देखकर, यानी उसकी जड़ को देखकर, उसकी पत्ती को देखकर और उसके बीज को देखकर, तीनों के ही द्वारा हम ये बता सकते हैं कि कोई भी पौधा एक बीजपत्री होगा या द्विबीजपत्री। तो बच्चों, ये आपसे प्रश्न पूछा जाता है, एक बीजपत्री पौधे और द्विबीजपत्री पौधों में अंतर लिखिए और उसके उदाहरण लिखिए। विटेकर दिए द्वारा दिए गए पाँच जगत वर्गीकरण के अंतिम जगत, जगत एनिमेलिया के बारे में हम विस्तार से चर्चा करते हैं। जगत एनिमेलिया, एनिमेलिया एनिमल, जंतु जगत। एनिमल मतलब जैसे कि हम हैं, हमारे आसपास पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के ये जितने जीव आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे किसके अंतर्गत आएँगे? इस जगत के अंतर्गत आएँगे। कुत्ता, बिल्ली, घोड़ा, शियार, ये सब किसमें आ रहे हैं? आपके जंतु जगत के अंतर्गत आ रहे हैं। जंतु मतलब इन सब जीवों को हम देख पा रहे हैं, ये सुविकसित जीव हैं। तो अब हम यहाँ पर इनके लक्षण देखते हैं। चूँकि ये जीव कैसे हैं? विकसित हैं, यानी ये बहुकोशिकीय जीव हैं, यानी इनका जो शरीर है वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना है। इनकी जो कोशिकाएँ हैं वो यूकैरियोटिक हैं। यूकैरियोटिक यानी ऐसी कोशिका जो पूर्ण रूप से विकसित है, यानी उसमें केंद्रक भी विकसित पाया जाएगा, यानी केंद्रक उपस्थित होगा, केंद्रक झिल्ली भी उपस्थित होगी। साथ ही साथ केंद्रक में कोशिका में पाए जाने वाले कोशिकांग जैसे गोल्जिकाय, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतः अंतःपद्रवी जालिका, लवक, ये सभी इसमें पाए जाएँगे। यानी इस जगत के जो जीव होते हैं वो बहुकोशिकीय भी हैं, यूकैरियोटिक हैं, पूर्ण रूप से विकसित हैं। इनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, इनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, इसलिए ये अपने भोज्य पदार्थों का निर्माण नहीं कर सकते और अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर करते हैं। इसलिए इसमें जो जीव होते हैं वो विषमपोषी जीव होते हैं। इनमें भोजन ग्रहण करने के लिए विशेष अंग पाए जाते हैं, जैसे पक्षियों में चोंच, मनुष्यों में मुंह और तितलियों में रस को चूसने के लिए विशेष प्रकार की नली पाई जाती है। यानी इस जगत के जो जीव होते हैं वो एक विशेष विधि से भोज्य पदार्थों को ग्रहण करते हैं, जिसे हम अंतःग्रहण कहते हैं, जो कि इस जगत की मुख्य विशेषता है। अगर आपसे ये पूछा जाए जगत एनिमेलिया की एक मुख्य विशेषता बताइए, तो आप इस विशेषता को लिख सकते हैं कि इस जगत के जीवों में अंतःग्रहण विधि के द्वारा पोषण ग्रहण किया जाता है।
साथ ही इस जगत के जितने भी जीव हैं, उन सभी में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए प्रचलन अंग पाए जाते हैं, जैसे मनुष्यों में पैर, पक्षियों में पंख। तो इस जगत के जितने भी जीव हैं वो हैं तोता, मैना, मछली, हाइड्रा, बिच्छू, स्टारफिश जिसे सितारा मछली भी कहते हैं, घोंगा इत्यादि। इस पांच जगत वर्गीकरण के आखिरी जगत, जगत एनिमेलिया में विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं को शामिल किया गया। इन जीव जंतुओं के अधिकांश लक्षण तो मिलते जुलते थे, पर उनमें कुछ विभिन्नताएं भी पाई जा रही थी और इन्हीं विभिन्नताओं के आधार पर इस बड़े जगत को छोटे-छोटे और समूहों में बांटा गया। मनुष्य, मनुष्य जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, इस मनुष्य में एक मुख्य विशेषता है कि इसमें एक रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। यह रीढ़ की हड्डी मेरुरज्जु या कशेरुक दंड कहलाती है। ठीक इसी प्रकार से अन्य जीवों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, शेर, बिल्ली, गाय, चमगादड़ इत्यादि में भी यह कशेरुक दंड पाया जा रहा है। लेकिन वहीं कुछ ऐसे भी जीव हैं जैसे केचुआ, जोंक, मच्छर, घेंगा, चींटी, फीताकृमि इत्यादि, इनमें ये कशेरुक दंड नहीं पाया जा रहा। यानी इस कशेरुक दंड यानी रीढ़ की हड्डी की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर जीवों को पुनः बांटा गया। जंतु जगत में पाए जाने वाले जितने भी जीव थे, इन्हें पुनः रीढ़ की हड्डी की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर दो भागों में बांटा गया। ऐसे जीव जिनमें रीढ़ की हड्डी उपस्थित है उसे हम कशेरुक जीव कह सकते हैं। कशेरुक जीवों को अंग्रेजी में कॉर्डेटा भी कहा जाता है। वहीं ऐसे जीव जिनमें रीढ़ की हड्डी अनुपस्थित है उन्हें हम अकशेरुक जीव या नॉन कॉर्डेटा जीव कहते हैं। कॉर्डेटा के अंतर्गत मनुष्य, शेर, बिल्ली, गाय, चमगादड़ इत्यादि आ रहे हैं। वहीं नॉन कॉर्डेटा यानी अकशेरुक जीवों में कछुआ, जोंक, मच्छर, घोंघा, चींटी, फीताकृमि इत्यादि जीव शामिल हैं। रीढ़ की हड्डी जिन जीवों में उपस्थित है, जिन्हें हम कशेरुक जीव कह रहे हैं, उन्हें पुनः उनके शरीर में उपस्थित बाल के आधार पर पुनः दो भागों में बांट दिया गया है। ऐसे जीव जिनके शरीर पर बाल त्वचा पर बाल उपस्थित हैं और दूसरे ऐसे जीव जिनकी त्वचा पर बाल उपस्थित नहीं हैं। तो ऐसे कशेरुक जीव जिनकी त्वचा पर बाल उपस्थित हैं उन्हें स्तनधारी जीव कहा गया और ये जीव हैं मनुष्य, शेर, बिल्ली, गाय, कुत्ता, चमगादड़ आदि। वहीं ऐसे कशेरुक जीव जिनमें रीढ़ की हड्डी उपस्थित है पर त्वचा पर बाल नहीं है, मत्स्य, जैसे कि आप मछली को देखते हैं, उसमें कशेरुक दंड पाया जाता है पर उसकी त्वचा पर बाल नहीं है। वैसे ही मेढक, मेढक को देखिए, मेढक जो है वह उभयचर प्राणी है जो कि पानी और जल दोनों में पाया जाता है, इसलिए इसे उभयचर भी कहा जाता है। ये जो मेढक है ये कशेरुक प्राणी है, यानी इसमें कशेरुक दंड पाया जा रहा है पर इसकी त्वचा पे बाल नहीं है। ठीक इसी तरह से सांप जो कि सरीसृप समूह का का सदस्य है, वहीं तोता जो कि पक्षी समूह का एक सदस्य है, यानी त्वचा पर बाल नहीं है पर उनके शरीर पर रीढ़ की हड्डी उपस्थित है, वो है मत्स्य, मछली, उभयचर, मेढक, सरीसृप, सांप और पक्षी तोता। अब ऐसे जीव जिनके शरीर पर कशेरुक दंड भी उपस्थित है और त्वचा पर बाल भी नहीं है, उन्हें पुनः एक और आधार, वह आधार था उनके शरीर पर पंख पाए जाते हैं कि नहीं, यानी पंखों के आधार पर इन जीवों को पुनः दो भागों में बांट दिया गया। ऐसे जीव जिनके शरीर पर रीढ़ की हड्डी उपस्थित है, त्वचा पर बाल भी नहीं है और उनके शरीर पर अगर पंख पाए जा रहे हैं तो उन्हें पक्षियों के समूह में रखा गया। पक्षी मतलब तोता, मैना, कौवा, मुर्गी इत्यादि। वहीं दूसरे ऐसे जीव जिनके शरीर में रीढ़ की हड्डी भी उपस्थित है, त्वचा पर बाल नहीं है पर शरीर पर पंख नहीं पाए जा रहे हैं, उन्हें एक अलग समूह, उनका एक अलग समूह बनाया गया और इसके अंतर्गत आते हैं मत्स्य, उभयचर और सरीसृप। मत्स्य जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ मछली, उभयचर मेढक, टोड, सरीसृप जिसमें सांप भी आते हैं। इन सभी समूहों को इस समूह में रखा गया। अब शरीर में पंख भी नहीं पाए जा रहे हैं, यानी ऐसे जीव जिनके शरीर में रीढ़ की हड्डी भी उपस्थित है, त्वचा पर बाल नहीं है, शरीर पर पंख नहीं पाए जा रहे हैं, इन्हें पुनः त्वचा उनकी नमी युक्त है या त्वचा उनकी नमी युक्त नहीं है। नमी मतलब जिसमें हल्का सा गीलापन हो, यानी ऐसे जीव जिनकी त्वचा में गीलापन हो और ऐसे जीव जिनकी त्वचा में गीलापन नहीं पाया जाता है, उसके आधार पर उन्हें पुनः दो भागों में बांट दिया गया है। तो ऐसे जीव जिनकी त्वचा नमी युक्त है उन्हें मत्स्य, मछली और उभयचर यानी मेढक वाले समूह में रखा गया। यानी इस समूह में ऐसे जीव शामिल हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी भी उपस्थित है, त्वचा पर बाल भी नहीं है, शरीर पर पंख भी नहीं पाए जा रहे हैं और उनकी त्वचा कैसी है, नमी युक्त है। उदाहरण के लिए मछली और मेढक। ऐसे समूह जिनके जीवों में जो त्वचा है वो नमी युक्त नहीं है, जैसे कि सांप और सांप, छिपकली, ये सब सरीसृप समूह के सदस्य हैं, इनको इस समूह में रखा गया है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो मछली और सांप हैं इनमें त्वचा तो नमी युक्त नहीं है पर इनमें पंख भी नहीं पाए जा रहे हैं, इनकी त्वचा पर बाल भी नहीं पाए जा रहे हैं और इनके शरीर में कशेरुक दंड भी पाया जा रहा है।
त्वचा में जिन ऐसे जीव जिनकी त्वचा नमी युक्त है, उनको पुनः उनके शरीर में उपस्थित शल्क के आधार पर दो भागों में बांट दिया गया। ऐसे जीव जिनके शरीर में शल्क उपस्थित हैं, जैसे कि आप मछलियों को देखते हैं, मछलियां किसके समूह में आती हैं? मत्स्य समूह में। मछली जैसे रोहू, कतला मछली, इन मछलियों को इस समूह में रखा गया, ऐसा समूह जिनके शरीर पर शल्क उपस्थित होता है। वहीं कुछ ऐसे जीव जिनके शरीर पर शल्क उपस्थित नहीं है पर उनकी त्वचा नमीयुक्त है, उभयचर जिसमें मेढक और टोड दोनों को रखा गया। यानी आप ये देखिए कि इस पूरे वर्गीकरण में यह बताया गया है कि बहुत सारी समानताओं के साथ साथ भी कुछ विभिन्नताएं भी पाई जा रही हैं और उस विभिन्नता के आधार पर वो जीव एक अलग समूह का निर्माण करते जा रहे हैं, यानी उस समूह, उस जीवों को एक नए समूह में रखा जा रहा है। तो इस प्रकार से जो आप ये वर्गीकरण देख पा रहे हैं, इसमें आप समझ पा रहे होंगे कि किस प्रकार से जीवों को वर्गीकृत किया गया है एक आधार या विभिन्नता के आधार पर। जीवों में पाए जाने वाली समानता और विभिन्नता के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है। इसी वर्गीकरण में हमने देखा पांच जगत वर्गीकरण किया गया। इस पांच जगत वर्गीकरण में जगत एनिमेलिया में बहुत सारे जीवों में समानता भी थी और विभिन्नताएं भी। एक विभिन्नता कि जीवों में रीढ़ की हड्डी की उपस्थिति, रीढ़ की हड्डी यानी मेरुरज्जु की उपस्थिति के आधार पर हमने यह वर्गीकरण देखा था। इस वर्गीकरण में हमने देखा कि एक बड़े समूह को छोटे-छोटे समूहों में बांटा गया, यानी जगत एनिमेलिया को आधार, रीढ़ की हड्डी के आधार पर और भी छोटे-छोटे समूहों में बांटा गया, जिसमें स्तनधारी, उभयचर, मत्स्य, सरीसृप और पक्षी, ये पांच छोटे-छोटे समूह बनाए गए। इन समूहों में किस प्रकार के जीव रखे पाए जाते हैं और इन जीवों में किस प्रकार की समानताएं पाई जाती हैं और विभिन्नताएं पाई जाती हैं, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। इस चर्चा से पूर्व मैं आपसे यह बात शेयर करना चाहती हूँ कि इस पाठ में स्तनधारी जीव किसे कहते हैं, इसकी दो विशेषता बताइए। कुछ इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। उभयचर प्राणी की मुख्य विशेषता क्या है, दो उदाहरण दीजिए। सरीसृप के मुख्य लक्षण क्या हैं, उदाहरण दीजिए। पक्षी, पक्षी में पाए जाने वाले विशेष गुण कौन-कौन से हैं, इसके बारे में लिखिए। तो चलिए इन सारे प्रश्नों के उत्तरों को हम एक-एक करके देखते हैं। सबसे पहला समूह है स्तनधारी समूहों का। स्तनधारी, स्तनधारी जैसा कि नाम ही अपने आप में बता रहा है, स्तनधारी यानी स्तन को धारण करने वाले जीव। ये वो जीव होते हैं जिनमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, जो बच्चे पैदा करते हैं और अपने नवजात शिशुओं को दूध स्तन के माध्यम से पिलाते हैं। ये सारे जीव कशेरुक प्राणी होते हैं, यानी इनमें मेरुरज्जु पाया जाता है, इनमें त्वचा पर बाल पाए जाते हैं। साथ ही साथ ये जो प्राणी हैं ये प्राणी हम्म, इस स्तनधारी जीवों के समूह में हाथी एक ऐसा जीव है जो सबसे बड़ा स्तनधारी है। वहीं वेल और डॉल्फिन ऐसी मछलियाँ हैं जो स्तनधारी मछलियाँ हैं जो समुद्र में पाई जाती हैं। आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि किन्हीं दो समुद्री स्तनधारी जीवों के नाम लिखिए, तो वो दो समुद्री स्तनधारी जीव हैं वेल और डॉल्फिन। इस समूह में शामिल जो जंतु हैं कुत्ते, बिल्ली, घोड़ा, गाय, जिन जो बच्चे पैदा करते हैं। यानी स्तनधारी जीवों के मुख्य लक्षण हैं कि इनमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं या बच्चों को पैदा करते हैं और साथ ही साथ बच्चों, नवजात शिशुओं को ये स्तन ग्रंथियों के माध्यम से दूध पिलाते हैं। फिर दूसरा समूह आता है उभयचर प्राणी का। उभयचर यानी ऐसे प्राणी जो जल और थल दोनों में, यानी पानी और जमीन दोनों में रहते हैं। ये जो प्राणी होते हैं ये भी कैसे होते हैं? कशेरुक प्राणी होते हैं। इस समूह के जो जीवों हैं उनमें मुख्य विशेषता जो पाई जाती है वो ये है कि ये प्रजनन के लिए अंडे देते हैं। इससे पहले हमने देखा कि स्तनधारी जो जीव होते हैं वो क्या देते हैं? बच्चे पैदा करते हैं, जबकि उभयचर प्राणी जो होते हैं वो क्या करते हैं? अंडे देते हैं। ये उभयचर प्राणियों की मुख्य विशेषता है। इनका जो शरीर होता है इसको हम सिर, धड़ और पूंछ में विभाजित कर सकते हैं। उभयचर प्राणी के कुछ उदाहरण हैं मेढक, हाइला जो वृक्ष में पाया जाने वाला मेढक है, और सैलामेंडर। तीसरा समूह, तीसरा समूह है सरीसृप। सरीसृप जिसे अंग्रेजी में रेप्टाइल्स भी कहा जाता है। सांपों का समूह यानी वह समूह जिसमें सांप और सांप से मिलते जुलते अन्य प्रकार के जीवों को रखा गया है। सांप को देखकर आपको क्या लगता है? सांप, सांप एक ऐसा प्राणी है जो रेंग कर चलता है। यानी इस समूह की मुख्य विशेषता क्या-क्या है कि इस समूह में ऐसे जीवों को शामिल किया जाता है जो रेंग कर चलते हैं। दूसरा, इनमें बाह्य कर्ण अनुपस्थित होते हैं। इनमें कान जो होते हैं, जैसे कि हमारे कान उपस्थित है, ये बाह्य कर्ण है, उन जीवों में यानी सरीसृप समूह के जितने भी जीव हैं उनमें ये बाह्य कर्ण अनुपस्थित होते हैं। तीसरी मुख्य विशेषता कि इसके कुछ जीव जो होते हैं ये रंग बदलने में सक्षम होते हैं। आपने गिरगिट को देखा होगा, अक्सर वो जिस पौधे या जिस तरह की पत्तियों के पास बैठा हुआ होता है वह उस तरह का रंग को धारण कर लेता है। यानी सरीसृप समूहों के अधिकांश जीवों में ये लक्षण पाए जाते हैं कि ये अपना रंग बदल लेते हैं। इनके रंग बदलने के पीछे दो कारण होते हैं, एक तो होती है सुरक्षा और दूसरा होता है भोजन। इस समूह में सर्प और छिपकली ऐसे दो जीवधारी हैं जो अपने शल्क को त्वचा केचुले के रूप में छोड़ते हैं। आपने देखा होगा कि सांप जो होता है वो अपनी पूरी त्वचा को बाहर निकाल लेते हैं और एक नई त्वचा उनके शरीर में आ जाती है जिसे हम केचुला कहते हैं। तो ये सरीसृप समूह की मुख्य विशेषता है। बच्चों, आपसे पूछा जाता है सरीसृप समूह की मुख्य विशेषता बताइए, तो मुख्य विशेषता यही है। इस समूह में जो शामिल जीव हैं वो हैं सांप, मछली, मगरमच्छ, गिरगिट इत्यादि।
नेक्स्ट जो समूह आता है वो है आपका मत्स्य समूह। मत्स्य मतलब मछली। मछली आप सभी ने देखी है। मछलियों के समूह को मत्स्य समूह कहा गया है और इस समूह में ऐसे जीवों को रखा गया है जिनकी त्वचा जो होती है वो नमी युक्त होती है और उनके शरीर पर शल्क पाए जाते हैं। ये दो ही विशेषताएं जो हैं वो इस समूह की मुख्य विशेषता है। पांचवा जो छोटा समूह है वो है पक्षी का। पक्षी जिसे एवीज कहा जाता है। एवीज पक्षियों का समूह, जैसे कि हमको पता ही है पक्षी क्या करते हैं, हवा में उड़ते हैं। यानी इस समूह के सभी जीवों में एक मुख्य विशेषता पाई जाएगी कि इनमें पंख पाया जाता है। यानी इन जीवों के जो अग्रपाद होते हैं वो पंख में रूपांतरित हो जाते हैं। दूसरा, इनमें मेरुरज्जु पाया जाता है, यानी ये कशेरुक प्राणी होते हैं। तीसरा, इनका कंगाल तंत्र जो होता है वो कैसा होता है, खोखला होता है और खोखले होने के कारण ही ये जीव जो होते हैं वो हवा में उड़ पाते हैं। इन, इनकी जो मांसपेशियां होती हैं वो उड़ने के लिए रूपांतरित हो जाती हैं। इस समूह के जितने भी जीव होते हैं ये भी अंडे देते हैं। इस समूह में रखे जाने वाले जो जीव हैं, गोरैया, तोता, मैना, कबूतर, ये विभिन्न प्रकार के जो पक्षी आप देखते हैं ये सभी इस समूह में रखे जाते हैं। ये तो हुई बात एक बड़े जगत यानी जगत एनिमेलिया को एक आधार रीढ़ की हड्डी के आधार पर छोटे-छोटे समूहों में बांटने की। आपसे प्रश्न पूछा जाता है उभयचर और सरीसृप दोनों में अंतर बताइए। तो अभी हमने देखा उभयचर मतलब ऐसे प्राणी जो जल और थल दोनों में रहते हैं और सरीसृप मतलब ऐसे प्राणी जो रेंग कर चलते हैं। वहीं दूसरा अंतर, जो उभयचर प्राणी है इनमें त्वचा जो होती है वो नमीयुक्त होती है और जो सरीसृप होते हैं इनकी त्वचा में नमी नहीं पाई जाती, जैसे कि सांप। वहीं एक दूसरा और प्रश्न आपसे पूछा जाता है, वह प्रश्न ये है कि सर्प और कछुए, सांप और कछुए को वर्गीकरण में एक ही स्थान पर रखा गया है क्यों? सांप जो कि सरीसृप समूह का एक प्राणी है और कछुआ जो कि रेप्टाइल्स का ही प्राणी है, दोनों को एक ही स्थान पर रखा गया है, यानी दोनों एक ही समूह के सदस्य हैं, तो उनमें समानता क्या है? समानता कि दोनों की त्वचा पर बाल नहीं पाए जाते हैं और दूसरी समानता कि इनके शरीर पर पंख भी नहीं पाए जाते हैं और इनकी त्वचा जो होती है वो नमी युक्त नहीं होती है। ये ये तीनों समानताएं इन दोनों ही जीवों में पाई जाती है और इसी कारण इन दोनों को एक ही समूह यानी सरीसृप समूह में रखा जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ जो अक्सर आपसे पूछा जाता है, वह प्रश्न है चूहा और चमगादड़। चूहा और चमगादड़ के समान लक्षण कौन-कौन से हैं, दोनों में कौन से समान लक्षण हैं? तो आप गौर करिए, चूहा और चमगादड़ दोनों ही स्तनधारी जीव हैं। स्तनधारी जीव मतलब ऐसे जीव जो बच्चों को पैदा करते हैं, जिनमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं और जो अपने नवजात शिशुओं को स्तन के माध्यम से स्तनपान कराते हैं। तो इस प्रकार पांच जगत वर्गीकरण में विविधताओं के आधार पर ही जीवों को वर्गीकृत किया गया है। चलिए अब आगे आगे देखते हैं कि पांच जगत वर्गीकरण की विशेषता क्या थी। आर एच विटेकर ने संपूर्ण जगत में पाए जाने वाले जितने भी पेड़ पौधे और जीव जंतु थे उनको पांच भागों में बांटा था। जैसे कि हम देख चुके हैं जगत मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया। इस पांच जगत की विशेषता क्या है? पहली विशेषता, आर एच विटेकर ने अपने इस पांच जगत वर्गीकरण में जितने भी प्रोकैरियोटिक जीव हैं उनको केवल एक ही जगत में रखा, वो जगत है जगत मोनेरा। दूसरा, उन्होंने एक कोश की यूकैरियोटिक जीवों को बहुकोशिकीय जीवों से अलग रखा जगत प्रोटिस्टा में। तीसरा, बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषण कर सकने वाले जीवों को उन्होंने अलग जगत जगत प्लांटी में रखा। चौथा, फफूंद को उन्होंने एक अलग समूह जगत फंजाई में रखा। साथ ही साथ उन्होंने अपने वर्गीकरण के लिए जो आधार लिए थे, कोशिका के संगठन के आधार पर उन्होंने एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीवों को अलग-अलग स्थान दिया। पोषण के स्तर के आधार पर स्वपोषी जीव और विषमपोषी जीवों को भी अलग-अलग स्थान दिया। और केंद्रक झिल्ली की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जीवों को भी उन्होंने अलग-अलग स्थान दिया। ये सारी विशेषताएं इस पांच जगत वर्गीकरण की हैं। बच्चों, आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है कि पांच जगत वर्गीकरण की क्या विशेषता है। पांच जगत वर्गीकरण में जहां विशेषताएं पाई जा रही थी वहीं कमियां भी थी। वो कमियां क्या थी, आए उसको देखते हैं। पांच जगत वर्गीकरण में जो कमियां थी, पहला, जगत मोनेरा, जगत प्रोटिस्टा में स्वपोषी और विषमपोषी दोनों ही जीवों को एक साथ रखा गया है। दूसरा, जगत प्रोटिस्टा में जितने भी जीवों को रखा गया है उन जीवों में अत्यधिक विविधता पाई जाती है। तीसरा, समान लक्षण वाले जीवों को अलग-अलग समूहों में रखा गया है, जैसे शैवाल। शैवाल जो है वो उसमें हरित लवक भी पाया जाता है और उसमें वो स्वपोषी भी होते हैं। इन्हें जगत प्लांटी में भी रखा गया है और इसे जगत प्रोटिस्टा में भी रखा गया है क्योंकि ये एक कोशिकीय होते हैं। यानी जीव एक ही है लेकिन इसके लक्षणों के आधार पर उसे दो अलग-अलग समूहों में रखा गया है। तो देखा आपने कि इसमें कमियां भी पाई जा रही हैं। बच्चों, आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है कि आधार बदल जाने पर वर्गीकरण का स्वरूप भी बदल जाता है, क्यों? क्या आप इस कथन से सहमत हैं या असहमत? अपने तर्क दीजिए। तो अभी तक हमने जितनी भी बातचीत की, इस बातचीत में हमको, हम ये समझ पाए हैं कि वर्गीकरण करने के लिए आधार एक महत्वपूर्ण इकाई है। बिना आधार के हम वर्गीकरण नहीं कर सकते हैं, यानी वर्गीकरण के लिए आधार की आवश्यकता होती ही है। बिना आधार के वर्गीकरण नहीं किया जा सकता।
अरस्तु नामक वैज्ञानिक ने जीवों को उनके आवास के आधार पर वर्गीकृत किया था। वहीं जॉन रे नामक वैज्ञानिक ने जीवों को उनके बाह्य लक्षणों के आधार पर वर्गीकृत किया। कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने जंतुओं में पाए जाने वाले लैंगिक लक्षण यानी नर जनन अंग और मादा जनन अंग यानी पुमंग और जायांग की उपस्थिति और संख्या के आधार पर जीवों का वर्गीकरण किया। उसके बाद आर एच विटेकर नामक वैज्ञानिक ने कोशिका संगठन, पोषण के स्तर और केंद्रक झिल्ली की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर जीवों का वर्गीकरण किया। तो देखा आपने कि इन सभी वैज्ञानिकों के द्वारा अलग-अलग आधार लिए जाने पर अलग-अलग प्रकार का वर्गीकरण बना, यानी कि जब भी आधार बदला जाएगा तो वह वर्गीकरण का स्वरूप भी पूरी तरीके से बदल जाएगा। बच्चों, अमरबेल। अमरबेल एक पौधा है जिसे जगत प्लांटी में रखा गया है और यह पौधा परजीवी है। आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि अमरबेल पौधा है फिर भी यह परजीवी है क्यों? तो बच्चों, अमरबेल एक ऐसा पौधा है जिसमें हरित लवक नहीं पाया जाता है। आपने देखा होगा हर, अमरबेल को, अमरबेल हल्के से पीले रंग के दिखाई देते हैं और इस तरह से दूसरे पौधे पे वो लपटे हुए होते हैं। ये इस किस दूसरे अन्य पौधे पर इस प्रकार से लपटे हुए होते हैं कि ऐसा लगता है कि ये दोनों पौधे आपस में बिल्कुल घनिष्ठ रूप से से जुड़े हुए हैं। ये अमरबेल के जो पौधे हैं, इससे निकली हुई जड़ें जो होती हैं वो दूसरे पौधों में इस प्रकार प्रवेश कर जाती हैं कि वो दूसरे पौधे से खनिज पदार्थों को क्या करते हैं, अवशोषित करते हैं। क्योंकि अमरबेल में हरित लवक नहीं पाया जाता है, इसलिए ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर सकते हैं और ये परजीवी होते हैं और अपने पोषण के लिए दूसरे पौधों पर निर्भर करते हैं। आपने ये सोचा है कि हमारे आसपास इतने विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और पेड़ पौधे पाए जाते हैं, तो इनका नाम कैसे रखा जाता है? आपके सामने ये नाम लिखा हुआ है, क्या इसे आप पढ़ सकते हैं? चलिए मैं पढ़ती हूँ। अरु लेकी लेंग हंगू। क्या आप जानते हैं ये क्या है? नहीं जानते। चलिए मैं इसका एक दूसरा नाम बताती हूँ, बटाटा। क्या आपने इसे पहचाना? चलिए तीसरा नाम बताती हूँ, पोटैटो। हाँ, अब आप इस बात को समझ रहे हैं कि ये किस वस्तु का नाम है। इसे हिंदी में आलू कहते हैं। तो देखा आपने, एक ही वस्तु है और इस वस्तु के तमिल में, मराठी में, अंग्रेजी में और हिंदी में अलग-अलग नाम है। यानी वस्तुओं के जो नाम होते हैं वो भाषा के अनुसार या क्षेत्र के अनुसार बदल जा रहे हैं। तो सोचिए, हमारे पास तो अनेक प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जंतु पाए जाते हैं, तो इन जीव जंतुओं और पेड़ पौधों का नाम भी इसी प्रकार से भाषा और क्षेत्र के कारण अलग-अलग हो जाता है।
तो जब अलग-अलग भाषा और अलग-अलग क्षेत्र में इन्हीं पौधे और जीव जंतुओं को अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है तो वहाँ पर हमें इनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए या इनके बारे में चर्चा करने में या फिर इनके बारे में अध्ययन करने में हमें परेशानी होती है, यानी हमें कहीं ना कहीं असुविधा होती है। तो इसी असुविधा से बचने के लिए लीनियस नामक वैज्ञानिक ने जीवों के नामकरण के बारे में सोचा और उन्होंने जीवों के नामकरण की एक पद्धति बताई और यह जो पद्धति जो है वो आगे जाकर के द्विनाम पद्धति के नाम से जानी गई। कैरोलस लीनियस ने कहा कि किसी भी जीव का जब वर्गीकरण करके उसे एक निश्चित स्थान दे दिया जाता है तो निश्चित स्थान के पश्चात उसे एक निश्चित नाम भी दिया जाता है और यही प्रक्रिया नामकरण है। यानी किसी भी जीव को जब हम उसकी विभिन्नता और समानता के आधार पर हम वर्गीकृत समूहों में बांट देते हैं तो समूह में बांटना मतलब उसको एक निश्चित स्थान दे दिया गया और निश्चित स्थान के पश्चात उसे एक निश्चित नाम भी दे दिया गया। यही प्रक्रिया नामकरण है। कैरोलस लीनियस ने नामकरण की प्रक्रिया के लिए कुछ नियम बताए। वो नियम ये हैं, पहला, जीवों के नाम दो शब्दों से मिलके बने हैं। पहला शब्द है वंश और दूसरा शब्द है जाति। पहला शब्द वंश को जब हम लिखते हैं तो उसका जो अंग्रेजी का जो लेटर होता है वो बड़े अक्षर में होता है। वहीं जाति का जो अंग्रेजी लेटर होता है, पहला अक्षर वो छोटा होता है। वंश और जाति दोनों को ही अंग्रेजी अंग्रेजी भाषा में लिखा जाता है तिरछे अक्षरों में। इस तिरछे अक्षरों का मतलब होता है लैटिन भाषा, यानी अंग्रेजी के लैटिन भाषा में इस नाम को लिखा जाता है। और अगर इस नाम को लैटिन भाषा में नहीं लिखा जा रहा है, यानी सीधे अक्षरों में लिखा जा रहा है, तो उसके नीचे अंडरलाइन खींच दी जाती है। यानी ये जो तीन नियम थे, यानी दो शब्दों के नाम होंगे, वंश और जाति। वंश का पहला अक्षर बड़ा होगा, जाति का दूसरा अक्षर, पहला अक्षर छोटा होगा। इसे अंग्रेजी के लैटिन भाषा में लिखा जाएगा और लैटिन भाषा में नहीं लिखा गया तो उसे अंडरलाइन कर दिया जाएगा। चलिए इसे एक उदाहरण से देखते हैं। हम सभी जानते हैं मनुष्य का नाम है होमो सैपियंस। होमो सैपियंस ये मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। होमो, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं होमो, होमो में होमो और सैपियंस, होमो है वंश को बताता है और से, सेपियंस बता रहा है जाति को। होमो में एच जो है वो बड़ा लिखा हुआ है और सेपियंस का एस छोटा लिखा है, यानी वंश का पहला शब्द बड़ा और जाति का छोट, जाति का पहला शब्द छोटा। वहीं ये दोनों ही वंश और जाति के जो शब्द हैं वो अंग्रेजी के लैटिन भाषा में लिखे हुए हैं। तो इस प्रकार जीवों का नामकरण किया गया और जीवों के इस नाम को ही वैज्ञानिक नाम कहा गया। बच्चों, आप लोगों से प्रश्न पूछा जाता है कि किन्हीं दो जीवों के वैज्ञानिक नाम लिखिए, या राना या मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है, गौरैया का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो वैज्ञानिक नाम जैसे कि आप मेढक का जानते हैं राना टिग्रिना, शेर का है पैंथेरा लियो, गोरैया का है पैसर डोमेस्टिक और मनुष्य का है होमो सैपियंस। इसी तरह से हमारे आसपास जितने भी प्रकार के पौधे पाए जाते हैं, इन पौधों के भी वैज्ञानिक नाम हैं जो पूरे विश्व में एक जैसे हैं। ये क्षेत्र और भाषा के अनुसार बदलते नहीं हैं। जैसे आम, आम का वैज्ञानिक नाम है मैंजीफेरा इंडिका। तो इसी प्रकार से हमें अन्य भी पौधों के क्या करने हैं, नामों को याद करना है, याद करना है और इनके वैज्ञानिक नामों से परिचित होना है। कुछ अन्य प्रकार के पौधे और उनके वैज्ञानिक नामों को भी देख लेते हैं। जैसे आलू सोलेनम ट्यूब्रोसोम, मूंगफली एरेकिस हाइपोजिया, सेम लबलब परप्यूरिस और मक्का जियामेज। इस तरह से हमारे आसपास पाए जाने वाले विभिन्न जीव जंतुओं के वैज्ञानिक नाम को नामकरण किया गया और इन जीवों का जो नाम है वो देश और परिस्थिति और भाषा के अनुसार नहीं बदलता, जबकि पूरे विश्व में एक ही रहता है। इस पाठ में हम लोगों ने अभी तक ये सारी बातें की कि जीवों में समानता और विभिन्नताएं दोनों पाई जाती हैं। इन्हीं समानता और विभिन्नताओं को आधार बनाकर वर्गीकरण किया जाता है। वर्गीकरण के कई प्रयास किए गए, जिसमें अरस्तु, जॉन रे, कैरोलस लीनियस और आर एच विटेकर ने वर्गीकरण के प्रयास किए और वर्गीकरण के लिए एक आधार प्रदान किया। इन वर्गीकरणों में कुछ विशेषताएं भी पाई गईं तो कुछ कमियां भी पाई गईं। कैरोलस लीनियस ने पदानुक्रम शब्द से, पदानुक्रम शब्द दिया। यह पदानुक्रम शब्द जो था वो वर्गीकरण के, वर्गीकरण में एक आधार स्तंभ था, जिसमें जीवों को उनकी विषय समानता और विभिन्नता के आधार पर क्रमशः पदों में बांटा गया था। साथ ही साथ कैरोलस लीनियस ने वैज्ञानिक नामकरण भी किया, जिसे हम द्विनाम पद्धति भी कहते हैं। यह द्विनाम पद्धति वंश और जाति पर आधारित थी। इसके आधार पर जितने भी जीव और पेड़ पौधे पाए जा रहे हैं उन सभी का वैज्ञानिक नाम रखा गया। तो इतनी विविधता के बावजूद भी ये पेड़ पौधे और जीव जंतु दोनों में समानताएं भी पाई जा रही हैं, पाई जाती हैं और इनका वर्गीकरण कर पाना आसान होता है। आइए अब बात कर लेते हैं इस पाठ में पूछे जाने वाले प्रश्नों पर। ये जो पाठ है, इस पाठ से एक नंबर से लेकर के क्रमशः एक, दो, तीन, चार और छः नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक नंबर के प्रश्न जो होते हैं बहुत छोटे होते हैं, जैसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न, खालिस्तान या उचित संबंध जोड़ो। जैसे द्विजगत वर्गीकरण किसने प्रतिपादित किया, तो आपको पता है कैरोलस लीनियस ने। पांच जगत वर्गीकरण किसने प्रतिपादित किया, तो आपको पता है इसका उत्तर आर एच विटेकर ने। कवक या फफूंद को पांच जगत वर्गीकरण में किस जगत में रखा गया, तो जगत फंजाई में।
स्तनधारी जीव किस समूह के सदस्य हैं? तो आपको पता है कि स्तनधारी जीव जो हैं वो जगत एनिमेलिया के सदस्य हैं। दो नंबर और तीन नंबर के जो प्रश्न हैं उसमें आपसे पूछा जाता है, जैसे एक बीजपत्री पौधों के दो उदाहरण दीजिए, एक बीजपत्री पौधों को परिभाषित कर उसके उदाहरण दीजिए, या उभयचर प्राणी किसे कहते हैं, दो उदाहरण दीजिए। स्तनधारी और सरीसृपों में दो अंतर लिखिए। कुछ इस तरह के छोटे-छोटे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। वहीं चार नंबर के प्रश्न जैसे आधार बदल जाने पर वर्गीकरण का स्वरूप बदल जाता है, इस बात से आप सहमत हैं या असहमत, अपने तर्क दीजिए। या नामकरण क्या है, नामकरण के विभिन्न नियमों को लिखिए। या फिर इस तरह के भी प्रश्न आते हैं, किन्हीं चार जीवों के वैज्ञानिक नाम लिखिए या किन्हीं पौधों के वैज्ञानिक नाम लिखिए। पांच जगत वर्गीकरण के आधार क्या थे, पांच जगत वर्गीकरण की विशेषताएं क्या हैं, पांच जगत वर्गीकरण की कमियां क्या हैं। युगलिना, युगलिना का चित्र बना करके समझाइए कि द्विजगत वर्गीकरण में क्या कमियां थी। और बड़े प्रश्न जो छह नंबर के प्रश्न हैं उसमें इस तरह से प्रश्न आते हैं कि पांच जगत वर्गीकरण की क्या आधार थे, इनकी क्या विशेषताएं और कमियां थी, पांच जगत वर्गीकरण को विस्तार से समझाइए।